तो अभी हम soyabean पर चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि soyabean के काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे आप सभी के कि soyabean में आगे जाके क्या रहेगा और कैसा रुझान देखने को मिल सकता है। तो एक छोटा सा ओवरव्यू ले लेते हैं soyabean का। तो soyabean में जैसे हम आपको कई बार बता चुके हैं और आप लोगों ने भी हमारे साथ काफ़ी ज़्यादा जानकारी साझा करी है soyabean की अपने हमारे कमेंट सेक्शन में अपने सवाल और अपने विचार छोड़कर। आ, soyabean की बुआई के समय हमने देखा था कि बीजों की किल्लत थी, सरकार ने भी बीज आयात नहीं किया था और किसानों ने ब्लैक मार्केटिंग जब बीज की हो रही तब भी महँगा बीज खरीदकर soyabean की बुआई कर ली थी। इसी चक्कर में कि जो अभी उस समय एक्सपर्ट्स द्वारा आंकड़े बताए जा रहे थे soyabean की बुआई के कि soyabean की बुआई इस साल पिछले साल के मुकाबले कम देख सक, कम देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से वायदा बाजार में soyabean की जो कीमतें थी दस दस हजार के पार जाती हुई नजर आई थी और उस समय किसानों के पास soyabean का स्टॉक बिल्कुल भी नहीं था, या था भी तो बहुत ही ना के बराबर था। जिस किसान के पास था थोड़ा बहुत उन्होंने बेचा भी था और अच्छा मुनाफा कमाया भी था, लेकिन ज़्यादातर किसान के पास स्टॉक नहीं था क्योंकि soyabean का प्रोडक्शन ही काफ़ी सालों से कम देखने को मिल रहा था। बेमौसम बरसात की वजह से soyabean की जो फसलें थी काफ़ी ज़्यादा खराब होती हुई नजर आ रही थी और जो बीज था किसानों के पास वो दागी था। लेकिन किसानों ने तब भी मेहनत करी, दिन रात एक किया और soyabean की बुआई करी। लेकिन उसके बाद जब बुआई हो गई, soyabean के दाम वायदा बाजार में तेजी के चलते उछल गए, तो पोल्ट्री इंडस्ट्री को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा और पोल्ट्री इंडस्ट्री की सर, तरफ से सरकार को एक रिक्वेस्ट गई कि पोल्ट्री इंडस्ट्री का भी ध्यान रखा जाए, क्योंकि जो soyabean है वो पशु चारे के रूप में पोल्ट्री इंडस्ट्री में, डेयरी उद्योग में और एक्वा में यूज़ की जाती है, जिसकी वजह से सरकार ने 12 लाख टन सोया खली का आयात करने का फैसला लिया और वो चालू हो गया। अब जैसे ही सोया खली का आयात चालू हुआ, soyabean की कीमतों में नरमी आती दर्ज की गई, जिसकी वजह से इस समय वर्तमान में जब soyabean की फसल मंडियों में आई तब किसानों को soyabean की MSP भी मिलनी मुश्किल हो गई। और जब MSP भी नहीं मिल रही, दूसरा बेमौसम बरसात लगातार हो रही है, तो किसानों की जो कटी कटाई फसल रखी हुई थी खेतों के अंदर वो भी soyabean की बर्बाद होती हुई नजर आई। 50 से 60 फीसदी ज़्यादा नुकसान हुआ है ज़्यादातर किसानों का और किसी किसी किसान का 90% तक भी soyabean की फसलों का नुकसान हो चुका है। तो किसानों को आस थी कि इस बार उनके soyabean के अच्छे दाम मिलेंगे, लेकिन soyabean किसानों पर एक दोहरी मार पड़ती हुई नजर आई है। पहला बारिश का, दूसरी MSP ना मिलने का। किसानों ने महँगा बीज खरीद कर बुआई करी थी कि चलो MSP से इस बार ज़्यादा मिल जाएगा, लेकिन इस बार ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। तो वहीं अब बीच में सोपा के आंकड़े भी आए थे कि soyabean की बुआई का रकबा जो है पिछले साल के मुकाबले लगभग चौदह फीसदी ज़्यादा रह सकता है। वहीं सरकारी अनुमान सोपा के आंकड़ों से भी ज़्यादा देखने को मिला।
तो इसी के चलते सोयाबीन की जो कीमतें हैं उनमें और नरमी आ गई है। लेकिन किसानों का ये कहना है कि बुआई के समय जब बीज ही नहीं था तो बुआई ज़्यादा कैसे हो सकती है, और अगर बुआई बाई चांस ज़्यादा रहती भी है या फिर बराबर भी रहती है पिछले साल के मुकाबले, रकबे के मुकाबले, तो बारिश से इतनी फसलें खराब हुई हैं सोयाबीन की, जिसकी वजह से सोयाबीन का उत्पादन इतना रहना नामुमकिन है या फिर ऐसा होना बहुत ही मुश्किल है। और दूसरा, सोयाबीन की जो फसलें हैं, जो सोयाबीन की जो उपज है उसमें अभी नमी की मात्रा ज़्यादा है, जिसकी वजह से उसका दाम भी इतना नहीं मिल पा रहा है। लेकिन कुछ किसानों को अभी भी पूरी पूरी आस है कि अगर सोयाबीन रोकी जाए, सोयाबीन को सरसों की तरह अगर रोक रोक कर मंडियों में लाया जाए तो सोयाबीन के जो दाम है वो भी बढ़ के मिल सकते हैं सरसों की तरह ही। अब सोयाबीन की, सोयाबीन किसान मंडियों में इसलिए लेकर आ रहे हैं अपनी सोयाबीन को क्योंकि उन्हें अगली फसल की बुआई भी करनी है। तो जो बड़े किसान हैं, जो किसान सक्षम है सोयाबीन की फसल रोकने में, अभी सिर्फ वही किसान रोक कर चल रहे हैं अपनी सोयाबीन को, क्योंकि जनवरी फरवरी तक ऐसा हो सकता है कि सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो बढ़ते बढ़ के मिलें। प्रेजेंट वर्तमान में जितनी कीमतें मिल रही हैं उससे कुछ ज़्यादा मिल जाए, अभी किसानों को ऐसी आस है। इसलिए जो किसान सक्षम है उन्होंने सोयाबीन को होल्ड कर लिया है, रोक कर लिया है, स्टोर करके रख लिया है। और जो किसान सक्षम नहीं है होल्ड करने का, स्टोर करने का, वो अपनी सोयाबीन को अभी मंडियों में बेच रहे हैं क्योंकि उनकी भी मजबूरी है, उन्हें अगली फसल की बुआई करनी है, तो कम कीमतों पर अपनी सोयाबीन बेचना उनकी एक तरह से अभी मजबूरी बन गया है, जिसकी वजह से सोयाबीन की मंडियों में आवक ठीक-ठाक भी देखने को मिल रही है। लेकिन अगर किसान सोयाबीन को सरसों की तरह एक रोक रोक कर लाना शुरू कर दे, मंडियों में सोयाबीन की किल्लत महसूस हो, तो हो सकता है कि सोयाबीन की जो कीमतें हैं कुछ बढ़ते नजर आए। तो किसानों को यहाँ पे थोड़ा सोच समझकर सतर्क रहने की ज़रूरत है। आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे YouTube channel market times TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपका कोई सवाल है या फिर आप अपने विचार व्यक्त करना चाहते हैं, प्रकट करना चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन में अपना सवाल और विचार छोड़ सकते हैं।